हेलो दोस्तों, RKMixEntertainment चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज खेले गए इंडिया वर्सेस इंग्लैंड के बीच में सेकंड ओडीआई मैच में दोस्तों जो ये मैच था, इंग्लैंड ने छः विकेटों से अपने नाम कर लिया। दोस्तों, आज इंग्लैंड ने टॉस जीतते हुए पहले गेंदबाजी का फैसला किया और इंडिया को बैटिंग का न्योता दिया और इंडिया ने 50 ओवर में काफ़ी अच्छा स्कोर खड़ा करते हुए छः विकेट खोकर 336 रन बनाए और इंग्लैंड के सामने जीत के लिए तीन सौ सैंतीस रनों का टारगेट रखा, जिसे इंग्लैंड ने बड़ी ही आसानी से 43.3 ओवर में ही केवल चार विकेट खोकर तीन सौ सैंतीस रन बड़ी ही आसानी से बना लिए और जो ये सेकंड ओडीआई मैच था छः विकेटों से अपने नाम कर लिया। दोस्तों, ये तीन ओडीआई मैचों की जो सीरीज है इसमें अब एक एक से बराबरी हो गई है। पहला ओडीआई इंडिया ने जीता था और दूसरा ओडीआई इंग्लैंड ने जीत लिया। अब दोस्तों जो तीसरा ओडीआई होगा वो एक निर्णायक मैच होगा। दोस्तों, अब मैं बताता हूं कि आज के पूरे मैच में क्या-क्या हुआ। दोस्तों, आज इंग्लैंड ने पहले टॉस जीतते हुए गेंदबाजी का फैसला किया और इंडिया को बल्लेबाजी का न्योता दिया। इंडिया की टीम जब पहले बल्लेबाजी करने पिच पर उतरी तो हालांकि उनके पहले दो विकेट काफ़ी जल्दी गिर गए, जो कि शिखर धवन और रोहित शर्मा के रूप में थे, लेकिन उसके बाद इंडिया ने काफ़ी संभल कर और काफ़ी तेज खेलते हुए काफ़ी अच्छा स्कोर खड़ा कर दिया इंग्लैंड के सामने। दोस्तों, इंडिया का पहला विकेट इंडिया के कुल स्कोर नौ रन पर ही गिर गया, जो कि शिखर धवन के रूप में थे, जो कि पिछले मैच के हीरो थे। शिखर धवन ने आउट होने से पहले सत्रह गेंदों पर चार रन बनाए बिना कोई चौके छक्के के और उनका विकेट आर टोपले ने लिया। उसके बाद इंडिया का दूसरा विकेट इंडिया के कुल स्कोर सैंतीस रन पर गिरा, जो कि रोहित शर्मा के रूप में था। दोस्तों, रोहित शर्मा ने आउट होने से पहले 25 गेंदों पर 25 रन बनाए पांच चौकों की मदद से और इनका विकेट सैम कुरान ने लिया। उसके बाद इंडिया की तीसरी विकेट विकेट के लिए एक अच्छी पार्टनरशिप हुई, जो कि विराट कोहली और केएल राहुल के बीच में हुई। इंडिया का तीसरा विकेट इंडिया के कुल स्कोर एक सौ अट्ठावन रन पर गिरा, जो कि कैप्टन विराट कोहली के रूप में था। विराट कोहली ने आउट होने से पहले काफ़ी अच्छी बल्लेबाजी की। उन्होंने 79 रनों पर छियासठ रन बनाए तीन चौके और एक छक्के की मदद से और इनका विकेट आदिल रशीद ने लिया। उसके बाद इंडिया का जो चौथा विकेट था वो भी एक अच्छी खासी पार्टनरशिप के बाद गिरा, जो कि केएल राहुल और ऋषभ पंत के बीच में थी। दोस्तों, इंडिया का चौथा विकेट इंडिया के कुल स्कोर दो सौ इकहत्तर रन पर गिरा, जो कि केएल राहुल के रूप में था। केएल राहुल ने आज काफ़ी अच्छा खेलते हुए, जो कि ट्वेंटी ट्वेंटी में फ्लॉप रहे थे, इस मैच में काफ़ी अच्छा खेला उन्होंने। उन्होंने 114 गेंदों पर शतकीय पारी खेलते हुए शानदार 108 रन बनाए सात चौके और दो छक्कों की मदद से। दोस्तों, इसके बाद इंडिया का जो पांचवा विकेट था वो इंडिया के कुल स्कोर 308 रन पर गिरा ऋषभ पंत के रूप में। ऋषभ पंत ने आज आउट होने से पहले काफ़ी तूफानी पारी खेली। उन्होंने केवल 40 गेंदों पर धुआंधार 77 रन बनाए, तीन चौके और सात छक्कों की मदद से और इनका विकेट टॉम कुरान ने लिया। उसके बाद इंडिया का छठा विकेट इंडिया के कुल स्कोर 334 रन पर गिरा, जो कि हार्दिक पांड्या के रूप में था। हार्दिक पांड्या ने भी काफ़ी तूफानी पारी खेली। उन्होंने केवल 16 गेंदों पर धुआंधार 35 रन बनाए, एक चौके और चार छक्कों की मदद से और इनका विकेट भी आर टोपले ने लिया। इसके बाद इंडिया का कोई भी विकेट नहीं गिरा और इंडिया की तरफ से कृणाल पांड्या 9 गेंदों पर 12 रन बनाकर नोट आउट रहे लास्ट तक। उन्होंने अपनी पारी में एक चौका लगाया और ठाकुर बिना कोई गेंद खेले और बिना कोई रन बनाए लास्ट तक नोट आउट रहे। इस प्रकार इंडिया की टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 50 ओवर में 6 विकेट खोकर 336 रन बनाए और इंग्लैंड के सामने जीत के लिए तीन सौ सैंतीस रनों का टारगेट रखा, जो कि काफ़ी अच्छा टारगेट है दोस्तों। इस स्कोर को आप कम नहीं कह सकते, लेकिन आज इंग्लैंड भी काफ़ी अच्छा खेली और उन्होंने काफ़ी तेज़ खेलते हुए बड़ी ही जल्दी इस स्कोर को बड़ी ही ईजीली तरीके से चेज भी कर लिया। दोस्तों, आज इंडिया की बॉलिंग में कोई दम नहीं था, हालांकि बैटिंग अच्छी की लेकिन बॉलिंग उनकी बिल्कुल नॉर्मल रही, वो उनके बॉलर्स हमेशा पिटते रहे। इंग्लैंड की तरफ से सैम कुरान सात ओवर में सैंतालीस रन देकर एक विकेट लिया, आर टोपले ने आठ ओवर में पचास रन देकर दो विकेट, टॉम कुरान ने दस ओवर में तिरासी रन देकर दो विकेट, स्टोक्स ने पाँच ओवर में बयालीस रन देकर जीरो विकेट, मोइन अली ने दस ओवर में सैंतालीस रन देकर जीरो विकेट, आदिल रशीद ने दस ओवर में पैंसठ रन देकर एक विकेट लिया। दोस्तों, इसके इस हिसाब से इंडिया ने पचास ओवर में छः विकेट खोकर 336 रन बनाए और इंग्लैंड के सामने जीत के लिए तीन सौ सैंतीस रनों का टारगेट रखा। इंग्लैंड की टीम जब तीन सौ सैंतीस रनों का टारगेट लेकर पिच पर उतरी तो ऐसा लग रहा था कि इंडिया ये मैच आसानी से जीत लेगा क्योंकि स्कोर ही इतना था, लेकिन हुआ बिल्कुल इसके उलट। इंग्लैंड ने ये मैच आसानी से जीत लिया, वो भी बड़ी ही जल्दी और काफ़ी तूफानी खेलते हुए। वो ऐसे चौके छक्के बरसा रहे थे इंडिया के बॉलर्स के अगेंस्ट जैसे मानो वो गली क्रिकेट खेल रहे हों। दोस्तों, इंग्लैंड जब तीन सौ सैंतीस रनों का टारगेट लेकर पिच पर उतरी तो उनकी शुरुआत काफ़ी अच्छी रही। पहली विकेट के लिए ही उनकी 110 रनों की पार्टनरशिप हुई। दोस्तों, इंग्लैंड का पहला विकेट 110 रन पर गिरा जो कि जैसन रॉय के रूप में था। जैसन रॉय ने आउट होने से पहले बावन गेंदों पर शानदार 55 रन बनाए, सात चौके और एक छक्के की मदद से, और ये रन आउट हुए। इसके बाद इंग्लैंड का दूसरा विकेट इंग्लैंड के कुल स्कोर दो सौ पिचासी रनों पर गिरा, जो कि एक सौ पिचहत्तर रनों की पार्टनरशिप के बाद गिरा। और ये पार्टनरशिप ऐसे खेली जैसे कोई ट्वेंटी ट्वेंटी मैच हो, काफ़ी तेज और धुआंधार खेली, हर बॉल पे चौका छक्का, इस हिसाब से ये बैटिंग कर रहे थे, जो कि बेन स्टोक्स के और जॉनी बेयरस्टो के बीच में थी। दोस्तों, इंग्लैंड का दूसरा विकेट इंग्लैंड के कुल स्कोर दो रन पर गिरा, जो कि बेन स्टोक्स के रूप में था। हालांकि बेन स्टोक्स ने आउट होने से पहले अपना काम कर दिया था। उन्होंने काफ़ी तूफानी पारी खेलते हुए केवल बावन गेंदों पर शानदार निन्यानवे रन बनाए, चार चौके और दस छक्कों की मदद से। जी हाँ दोस्तों, चार चौके और दस छक्कों की मदद से, और ये भुवनेश्वर की गेंद पर आउट हुए। इसके बाद इंग्लैंड का तीसरा विकेट इंग्लैंड के कुल स्कोर दो सौ सतासी रन पर गिरा, कि जो कि जॉनी बेयरस्टो के रूप में था। जॉनी बेयरस्टो ने भी काफ़ी अच्छा खेलते हुए शतकीय पारी खेली और उन्होंने केवल 112 गेंदों पर धुआंधार 124 रन बनाए, 11 चौके और 7 छक्कों की मदद से, और ये परिषद की गेंद पर आउट हुए। उसके बाद इंग्लैंड का चौथा विकेट भी काफ़ी जल्दी गिर गया, जो कि जोस बटलर के रूप में था। जोस बटलर ने आउट होने से पहले दोस्तों इंग्लैंड की तरफ से जो रन बनाए थे वो तीन गेंदों पर केवल जीरो रन थे, मतलब वो डक पर आउट हो गए और इन्हें परिषद ने बोल्ड किया। दोस्तों इस टाइम एक बार ऐसा लगा कि शायद इंडिया इस मैच में वापसी कर ले, लेकिन इसके बाद इंडिया को कोई भी मौका नहीं मिला क्योंकि इंडिया कोई भी विकेट नहीं ले पाई। इंग्लैंड के जो लास्ट तक नॉट आउट रहे वो थे डेविड मलान, तेईस गेंदों पर सोलह रन बनाकर एक चौके की मदद से, और लियाम लिविंगस्टोन इक्कीस गेंदों पर सत्ताईस सत्ताईस रन बनाकर लास्ट तक नॉट आउट थे। उन्होंने अपनी पारी में एक चौका और दो छक्के लगाए। इस प्रकार इंग्लैंड की टीम ने केवल तिरतालीस पॉइंट तीन ओवर में चार विकेट खोकर तीन सौ सैंतीस रन बना लिए और ये मैच बड़ी शानदार छः विकेटों से अपने नाम कर लिया और इस सीरीज को भी एक एक से बराबरी कर दिया। आज इंडिया की बैटिंग अच्छी रही, लेकिन इंडिया की बॉलिंग में कोई भी दमखम नहीं था। इंडिया के बॉलर्स हर टाइम पिटते ही नजर आए। इंडिया की तरफ से भुवनेश्वर कुमार ने दस ओवर में तिरसठ रन देकर एक विकेट लिया। प्रसिद्ध कृष्णा ने दस ओवर में अट्ठावन रन देकर दो विकेट, शार्दुल ठाकुर ने सात पॉइंट तीन ओवर में चौवन रन देकर जीरो विकेट, कुलदीप यादव ने दस ओवर में चौरासी रन देकर जीरो विकेट, कृणाल पांड्या ने छः ओवर में बहत्तर रन देकर जीरो विकेट। इस प्रकार आज का जो ये सेकंड ट्वेंटी ट्वेंटी मैच था, सॉरी दोस्तों ओडीआई मैच था, ये इंग्लैंड ने छः विकेटों से अपने नाम कर लिया। दोस्तों अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने सारे फ्रेंड्स रिलेटिव हर जगह इसे मैक्सिमम से मैक्सिमम शेयर करें ताकि उनको भी आज के मैच के बारे में पूरी जानकारी मिल सके। और दोस्तों कमेंट बॉक्स में आप आज का इतनी अच्छी बैटिंग के बावजूद भी इंडिया की हार का कारण क्या रहा ये हमें कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। और दोस्तों इसी के साथ यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।